आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Salpa and Doliolum belongs to. पूछा गया है कि Salpa और Doliolum दोनों स्पीशीज हैं जो कि कौन से ग्रुप में क्लासीफाई होते हैं, कौन से फाइलम में। तो क्या क्या फाइलम है देख लेते हैं। तो फर्स्ट है यहाँ पे सेफालोकॉर्डेट। सेफालोकॉर्डेट का बात किया जाए तो नोटोकॉर्ड जो है ये हेड टू टेल तक ट्रैवल करता है और इसके एग्जाम्पल में आ जाते हैं एम्फीऑक्सस, लेकिन Salpa और Doliolum इनमें काउंट नहीं होते हैं। वहीं हेमिकॉर्डेट का बात करें तो ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जहाँ पे पार्शियल कैरेक्टर जो है वो होता है यहाँ पे कॉर्डेट का और पार्शियल कैरेक्टर जो है वो हो जाता है यहाँ पे नॉन कॉर्डेट का, इसलिए यहाँ पे भी ये दोनों क्लासीफाई नहीं होते। और इसके एग्जाम्पल में आ जाता है जो कि बैलानोग्लॉसस होते हैं। वही नेक्स्ट है जो कि यहाँ पे टूनिकाटा बोला गया है और टूनिकाटा ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जहाँ पे नोटोकॉर्ड का अगर बात किया जाए तो ये सिर्फ टेल रीजन में ही पाए जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे Salpa और Doliolum होता है और Salpa और Doliolum जो है ये बेसिकली टूनिकाटा है क्योंकि नोटोकॉर्ड जो है ये सिर्फ टेल रीजन में ही परसिस्ट होता है, इसलिए हम लोग यहाँ पे थर्ड ऑप्शन टूनिकाटा को टिक कर सकते हैं। वहीं साइक्लोस्टोमाटा ऐसे फिशेज होते हैं जो कि अग्नाथा में काउंट होते हैं क्योंकि क्या होता है कि इनका कोई भी जॉज जो है वो नहीं प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन जो करेक्ट होगा वो हो जाएगा टूनिकाटा और उसी को है हम लोग टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।